तो व्हाट्सअप दोस्तों, मेरा नाम है साहिल सिंह और आप देख रहे हो अपना टेक SAHIL TRICKS। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ऐसे सात सेवन फोटो एडिटर के बारे में Windows PC या फिर laptop के लिए। तो अगर आप लोग भी अपने Windows PC या फिर laptop के लिए एक best photo editor खोज रहे हो ना, तो इस वीडियो को देख लो, आप लोगों को पता चल जाएगा। अब वीडियो एडिटर के बारे में तो सब बात करता है, लेकिन photo editor के बारे में जल्दी कोई बात नहीं करता है, खासकर कि Windows PC laptop के लिए, मोबाइल के बारे में सब करता है। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलिए इसके ऊपर भी आप लोगों को थोड़ा बता दिया जाए और मेरे को कौन सा सबसे ज़्यादा बेस्ट लगता है मैं वो भी आप लोगों को बात करूंगा। तो चलिए जानते हैं कौन कौन से है वो सेवन best photo editor जो कि आप लोगों को अपना PC या फिर laptop में जरूर से जरूर यूज करना चाहिए। तो अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट है इसी टाइप के PC रिलेटेड और laptop रिलेटेड कंटेंट में, तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लेना, क्योंकि आप लोग का एक सब्सक्राइब एक लाइक हमारे लिए काफी ज्यादा कीमती है। और हाँ, लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लीजिएगा। किसी भी टाइप का डाउट हो तो आप लोग हमें instagram में पूछ सकते हो, आईडी आप लोगों को मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब देखो भाई लोग, मैं आप लोगों को जो ये सातों photo editor बताऊंगा वो सारे ही एकदम बेस्ट है, तो आप लोग किसी को भी यूज कर सकते हो। तो मैंने किसी को भी एक ऐसे एज सेपरेट मैंने नंबरिंग नहीं किया हुआ है, तो आप लोगों का मन मुताबिक आप लोग देख लेना आप लोगों को कौन सा यूज करना है। लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को एक बेस्ट जो मेरे को सबसे ज्यादा अच्छा लगता है मैं वो आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो के बीच में ही, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। तो बात करेंगे सबसे पहला photo editor के बारे में, जिसका नाम है फोटोस्केप एक्स। अब देखो भाई लोग, ये जो फोटोस्केप एक्स है ना, ये बिल्कुल ही बिल्कुल एक free photo editor है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को कोई इसमें पैसा वगैरह देने की जरूरत नहीं है। और इसका जो इफेक्ट्स वगैरह है उसमें बहुत मस्त मस्त इफेक्ट्स भी दिया हुआ है, साथ ही साथ बैकग्राउंड रिमूव करने से लेकर के सारा का सारा आप लोगों को इसमें फीचर देखने को मिल रहा है। इसका जो लुक भी है ना वो काफ़ी ज़्यादा beginner फ्रेंडली है। अगर आप लोग ना नया नया photo editor भी ओपन करोगे ना इसको, तो आप लोगों को सारा जो इसका टूल्स वगैरह है ना बिल्कुल ईजी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो अगर आप लोग एक ऐसा photo editor खोज रहे हो जिसका इंटरफेस भी थोड़ा ईजी टाइप का हो और आप लोगों का उसमें फीचर्स वगैरह भी अच्छा खासा हम लोग को देखने को मिले और वो photo editor बिल्कुल ही बिल्कुल फ्री हो, तो आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो, जिसका नाम है फोटोस्केप एक्स। Windows के यूजर्स जो भी है तो आप लोग जाकर के इसको यूज़ कर सकते हो। तो फोटोस्केप एक्स आप लोगों को मिल जाएगा इनकी ऑफिशियल वेबसाइट में। अब जो दूसरा नंबर का जो photo editor है ना उसका नाम है कैप्चर वन। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग एक ऐसा photo editor खोजे जिसमें फीचर भी बहुत सारा हो और ऐसा photo editor खोजे जो Mac और Windows के लिए दोनों के लिए अवेलेबल हो, तो इसका, इसका भी जो इंटरफेस है ना वो भी ठीक ठाक है देखा जाए तो, बट इसमें आप लोगों को फीचर बहुत दिया हुआ है, जैसे कि कलर ग्रेडिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है, कुछ कुछ अलग से फिल्टर वगैरह भी आप लोगों को इसमें दिया हुआ है। साथ ही साथ आप लोगों को जो बैकग्राउंड रिमूविंग से लेकर के सारा इंपॉर्टेंट टूल आप लोगों को देखने को मिल रहा है। तो आप लोग इस जो photo editor है ना इसको भी यूज कर सकते हो। कैप्चर वन इसका नाम है, तो आप लोग इसको भी इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना वहाँ से जाकर के डाउनलोड कर सकते हो। तो बात करेंगे थर्ड नंबर का photo editor के बारे में। तो जो थर्ड नंबर का photo editor है उसका नाम है साइबर लिंक फोटो डायरेक्टर। आप लोग साइबर लिंक का सॉफ्टवेयर वगैरह तो देखे ही होंगे, मोबाइल में जो होता है साइबर लिंक का फोटो डायरेक्टर आता है, PC में भी एक साइबर लिंक का एक और सॉफ्टवेयर आता है जिसका नाम है साइबर लिंक ऑडियो डायरेक्टर। तो वैसे ही एक फोटो एडिटर के भी आता है साइबर लिंक फोटो डायरेक्टर। अब ये जो सॉफ्टवेयर है ना, जो फोटोस्केप एक्स मैंने बताया था, इंटरफेस उसी के जैसा है हल्का फुल्का, बट आप लोगों के साथ फीचर बहुत सारा दिया हुआ है। तो अगर आप लोगों को फीचर ये चाहिए तो आप लोग जो है ना इसको भी यूज़ कर सकते हो। तो आप लोग एक बार ज़रूर ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। आप लोग देख लीजिएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। ये जो साइबर लिंक फोटो डायरेक्टर को है ना, आप लोग इसको इसका ऑफिशियल वेबसाइट में जा करके डाउनलोड कर सकते हो। तो Windows और Mac दोनों के लिए अवेलेबल है। बट हाँ, एक चीज़ आप लोगों को ध्यान देना है, ये जो सॉफ्टवेयर है ना, ये एक पेड सॉफ्टवेयर है। तो अगर आप लोग कहीं से, तो अब जो फोर्थ नंबर का जो फोटो एडिटर है ना, उसका नाम है एडोब lightroom. जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों को एक ऐसा फोटो एडिटर चाहिए जिसमें आप लोगों को सिर्फ कलर ग्रेडिंग वाला ही ऑप्शन देखने को मिले, तो आप लोग इसको ज़रूर ज़रूर यूज़ कर सकते हो। मोबाइल में आप लोग देखे होंगे एडोब lightroom आता है, वैसे ही PC में भी एडोब lightroom आता है, तो आप लोग इसको भी ज़रूर ज़रूर यूज़ कर सकते हो। कलर ग्रेडिंग वगैरह का आप लोगों को, कलर ग्रेडिंग से रिलेटेड आप लोगों को सारा इंपॉर्टेंट फीचर आप लोगों को इसमें देखने को मिलता है। और अब तो जो एडोब lightroom है वो वीडियो में भी कलर ग्रेडिंग का ऑप्शन ऐड कर दिया है, तो अब आप लोग वीडियो में भी कलर ग्रेड कर सकते हो एडोब lightroom का यूज़ करके। तो आप लोग इसको भी ज़रूर ज़रूर यूज़ कर सकते हो एडोब lightroom PC वाले वर्जन को। तो अब जो सॉफ्टवेयर है ना फिफ्थ नंबर का, उसका नाम है एडोब Photoshop. जी हाँ दोस्तों, आप लोग एडोब Photoshop के बारे में सुने ही होंगे, बहुत ज़्यादा फेमस सॉफ्टवेयर है। तो अब देखो ये जो एडोब Photoshop है ना, पहले क्या था कि एडोब lightroom में आप लोगों को सिर्फ कलर ग्रेडिंग से रिलेटेड ऑप्शन दिया हुआ था, बट ये जो है ना एडोब Photoshop में आप लोगों को कलर ग्रेडिंग, जो बैकग्राउंड रिमूविंग से लेकर के सारा इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर देखने को मिलता है, मतलब सारा इंपॉर्टेंट फीचर देखने को मिलता है, फेस स्मूथिंग से लेकर के सब आप लोगों को इसमें देखने को मिलता है। अब जो आप लोग देखे होंगे बड़े-बड़े क्रिएटर जो होते हैं, ये जो सॉफ्टवेयर है ना सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। इवन आप लोग सिर्फ इसमें Photoshop का जो, आप लोग ये जो Photoshop है इसमें बस आप लोग फोटो एडिटिंग नहीं, अलग से कोई थंबनेल डिजाइनिंग वगैरह हो गया, ग्राफिक डिजाइनिंग का काम वगैरह भी आप लोग इसमें बिल्कुल ईजी तरीका से कर सकते हो एडोब Photoshop में। तो आप लोगों को इसका एक डिसएडवांटेज भी है, अगर आप लोगों को Photoshop में एडिटिंग वगैरह करना है तो आप लोगों को Photoshop को सीखना पड़ेगा, तो आप लोगों को ये भी देख लीजिएगा। बट अगर आप लोग चाहो ना तो Photoshop को भी सीख सकते हो यूट्यूब वगैरह में देख करके, तो बहुत ज़्यादा सही सॉफ्टवेयर, आप लोग इसमें जैसा चाहे वैसा एडिटिंग कर सकते हो। हैवी एडिटिंग से लेकर के कैसा भी टाइप की एडिटिंग, जो मैक्सिमम जो है, जो एडिटर लोग होते हैं वो इसी सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं फोटो को एडिट करने के लिए, तो आप लोग इसको भी एक बार ज़रूर ज़रूर यूज़ कर सकते हो। तो अब जो सिक्स नंबर का सॉफ्टवेयर है ना, उसका नाम है गिम्प। जी हाँ दोस्तों, अब जो गिम्प है ना एडोब Photoshop का लाइटर वर्जन है। अब देखो आप लोगों को गिम्प में ना मैक्सिमम जो है ना एडोब Photoshop का सारा फीचर देखने को मिलता है, बट आप लोगों को ये जो बस दोनों में मैक्सिमम जो ये फ़र्क किया है ना, ये जो गिम्प है ये बिल्कुल ही बिल्कुल टोटली फ्री है, कोई वाटर मार्क नहीं, कोई ट्रायल वर्जन नहीं। मगर ये जो Photoshop है ना, आप लोगों को इसमें ट्रायल वगैरह का वर्जन चलेगा, तो आप लोगों को ये चीज़ भी देख करके चलना है। कुछ फोटो एडिटर बता दिया, अब बात करते हैं मेरे को सबसे ज़्यादा कौन बेस्ट लगता है। मेरे को जो सबसे ज़्यादा बेस्ट लगता है वो है एडोब Photoshop. मैं जो खुद भी जो अपना फोटो वगैरह एडिट करता हूँ वो एडोब Photoshop में ही एडिट करता हूँ, तो आप लोग भी एडोब Photoshop को ज़रूर से यूज़ कर सकते हो। आप लोग एक काम करिए, सारे फोटो एडिटर का यूज़ करिए। अब सबका पसंद अलग होता है, हो सके आपको कुछ और पसंद आए, उनको कुछ और पसंद आए, तो आप लोग अपने मुताबिक देख लीजिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेट जरूर करें। तो चलिए फिर होंगे ऐसे नए वीडियो को लेकर। इस वीडियो के रिगार्डिंग या किसी और वीडियो के रिगार्डिंग किसी भी टाइप का डाउट हो तो आप लोग हमें instagram में जाकर के मेरे से पर्सनली पूछ सकते हो। आईडी आप लोगों को मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाए। बोला चलिए बाय बाय, फिर होंगे ऐसे नई वीडियो को लेकर। प्लीज भाई लोग सब्सक्राइब जरूर करिए और हाँ बेल आइकन कॉल पे सेट जरूर कर।